असलाम लेकुम, कैसे हैं आप सब अच्छा, अक्सर आप में से बहुत सारे लोगों ने सुना होगा कि चेस्ट पेन होती है, बहुत सारे लोग इस चीज की शिकायत करते हैं कि सीने में अक्सर दर्द रहता है, भारी पर महसूस होता है, जलन वगारा इस तरह की चुबन टाइ उस पेन नहीं है, मतलब अगर दिल का कोई मसला है तो उसकी विजह से आपके सीने में दर्द रहता है, या चेस्ट पेन होती है, लेकिन ऐसा नहीं है, सिरफ दिल के मसायल की ही वज़ा से आपके चेस्ट में पेन नहीं रहती, बलके और भी बहुत सारी वजूहात हैं, जिस इसके वज़ासे आपके सीने में दर्द रह सकती है या चुभन फील हो सकती है या इसे भारीपन मैसूस हो सकता है तो आज हम इनी causes बे बात करेंगे सबसे पहले 3-4 causes हैं हमारे पास सबसे पहले वो causes जो heart related होती है मतलब दिल के मसाइल उसके बाद वो मसाइल जो हमारे मिर्दे जिगर मतलब जो gastro intentional मतलब GIT system के होते हैं उनकी वज़ासे भी chest में pain हो सकती है इसके अलावा हमारे पास कुछ psychological issues होते हैं जैसे के panic attacks वगरा या high BP की वज़ा से arteries वगरा पर pressure पड़ सकता है उसकी वज़ा से भी आपको ये issues हो सकता है कि आपके chest में pain हो इसके अलावा हमारे पास muscles related या bone related कोई मसला है musculoskeletor related कोई मसला है उसकी वज़ा से भी आपकी chest में pain हो सकती है जो फेफ़णों के मसाइल होते हैं उसकी वज़ा से भी आपको chest में pain हो सकती है तो ये कुछ reasons हैं जिसके वज़ा से आपको chest में pain हो सकती है सिरफ दिल के मसलों की वज़ा से chest में नहीं होती है तो देख लेते हैं कि heart related कौन से मसाइल हो सकते हैं जी heart related हमारे पास angina हो सकता है ठीक है इसके लबा heart attack हो सकता है अगर आपकी heart muscles को सही से supply नहीं हो रही तब भी यह मसाइल सीने में जलन दर्द वगरा हो सकती है आपको इसके लबा हमारे पास अगर aorta या कोई blood vessel में supply नहीं सही औरी या कोई और vessels या balls का मसला बन गया है उसकी वज़ासे भी आपको chest में पेन हो सकती है यह थे heart related मसाइल अब वो मसाइल जो lungs के related हैं जिसकी वैसे chest में पेन हो सकती है वो हमारे पास नहीं pulmonary embolism मतलब for example अगर आपके फेपड़े में कोई blood clot चला गया है तो उसकी वज़ा आपको जो है वो chest pain फील हो सकती है इसके अलावा जो है वो आपको lung collapse में अगर आपके lungs बिल्कुल collapse कर गया है खतम हो रहे हैं बिल्कुल उसकी वज़ासे भी आपको जो है वो chest pain हो सकती है इसके अलावा हुमारे पास है कि अगर आपके lungs के किसी भी tissue में या कोई lungs के मतलब ब हो सकती है उसमें जो है वो क्या होगा अगर आपने कोई ऐसा खाना खा लिया हैbas glor Sarah से आपका डिजर नहीं हो पारी है तो आपको ऐसे फील होगा जैसे सिने में जलन हो रही है टिसम फो सकता है इसकी विए SOS में पेन फील हो सकती है इसके अलावा हमारे पास अगर आपकी पैंक्रियास में या गाल ब्लैडर में कोई इन्फलेमेशन हो गई है उसकी वज़ा से भी आपको चेस्ट में पेन फील हो सकती है कि जो और रीजन हो सकती है चेस्ट में पेन होने की जैसे कि आपकी कोई रिब्स तूट गई है या जो हमारे पास चेस्ट के मसल्स हैं काटिलेज हैं कोस्टोकॉंड्राइटस वहां पे इन्फलेमेशन हो गई है कोई और मस्कूलर रिलेटेड या बॉन रिलेटेड या आपके रिब्स इंजर्ड हो गई है कोई एक्सिट में फील हो सकती है तो यह कुछ रीजन्स हैं जिसकी वैसे आपको चेस्ट में पेन हो स अब बुकोwest